So hello guys, welcome back to my new video. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पर HF को चलाने के लिए एम्पलीफायर में हम Setting और Connection कैसे करेंगे। मतलब कि हम अगर डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर में अगर हम HF चलाना चाहते हैं, मतलब ट्यूटर भी हम बोलते हैं या फिर हॉर्न भी बोलते हैं, तो हॉर्न तो खैर चोंगा को बोलते हैं, लेकिन HF या फिर ट्यूटर जो हम लगाते हैं डीजे में अलग से, तो उसके लिए अगर हम डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसमें हम connection कैसे करेंगे, साथ ही साथ हम Setting क्या रखेंगे एम्पलीफायर के बैक पैनल में, तो सारा चीज़ आपको जानकारी इस वाले वीडियो में मिल जाएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। जैसे कि आप भाई का Comment देख सकते हैं, यहाँ पर 8 HF के यहाँ पर रिगार्डिंग यहाँ पर Comment है, जिसमें कि एन एक्स ऑडियो का जो डी जे आठ सौ एक मॉडल नंबर का एम्पलीफायर आता है, डुअल चैनल एम्पलीफायर, तो इस एम्पलीफायर के ऊपर भाई ने Comment किया है। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि इस एम्पलीफायर में हम 8 पीस HF मतलब 8 ड्राइवर यूनिट जो कि HF का, हम इसमें किस टाइप से चला सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो जैसा कि हम बात करते हैं, पहले 8 HF ले लेते हैं। 8 HF आपका हो गया। इसका connection के बारे में बात करेंगे तो जैसे कि आप इसमें या तो कैपेसिटर लगा सकते हैं या फिर आप इसमें नेटवर्क प्लेट यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आपको यूज़ करना है वो आप इसमें लगा सकते हैं, मतलब HF में आप लगा सकते हैं, जो कि HF के लिए आपको लगाना पड़ेगा, जो आपका फ्रीक्वेंसी होता है उसके लिए लगता है। तो यहाँ पर आप नेटवर्क किट यूज़ कर सकते हैं कोई भी अच्छा कंपनी का, या फिर आप यहाँ पर कैपेसिटर भी लगा सकते हैं या फिर यूएफ भी लगा सकते हैं। तो आपका इच्छा, जो भी आपको लगाना हो, जो आपको सही लगे वो आप लगा सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि HF हम 4 पीस प्लस 4 पीस, जो कि हम चैनल 1 में 4 HF हम लगाएंगे और चैनल 2 में 4 HF चलाएंगे, जो कि प्लस में प्लस और माइनस में माइनस रहेगा सभी HF में, मतलब हमें पैरेलल connection करना होगा। तो पैरेलल connection में सिंपल हम बैक पैनल में आप देख सकते हैं, ये एम्पलीफायर का बैक पैनल है और इस वाले एम्पलीफायर में हम यहाँ पर जैसे 4 HF हमारा प्लस टोटल जितना होगा वो उसके हमें एक वायर में प्लस को उसमें हमें लगा देना है, और जितना भी 4 HF का माइनस हमारा हो जाता है ब्लैक वायर, उसको हम अलग से एक और वायर मतलब ब्लैक वायर में इसको हम जोड़ देंगे। और काफ़ी अच्छे से connection करने के बाद एम्पलीफायर में बैक पैनल में या तो हम स्पीकॉन यूज़ कर सकते हैं या फिर आप टर्मिनल सॉकेट भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि बनाना केबल्स भी बोलते हैं। तो टर्मिनल में भी हम इसको लगा सकते हैं डायरेक्ट वायर, मतलब रेड में रेड और ब्लैक में ब्लैक, माइनस और प्लस, ये हमारा connection दोनों चैनल में सेम आपको यही connection कर लेना है, जो कि पैरेलल connection रहेगा। तो पैरेलल connection में ये टोटल हमारा एम्पलीफायर जो कि HF हमें लगाना है 100 वाट का, मतलब 100 वाट का हमारा HF रहेगा। लोड हमारा 400 वाट एक चैनल में और 400 वाट दूसरे चैनल में, और इस एम्पलीफायर में हम इस टाइप का HF इतने वाट का काफ़ी इजीली चला सकते हैं और काफ़ी अच्छा हमें साउंड क्वालिटी मिल जाएगा, एम्पलीफायर भी गर्म नहीं होगा।
तो जैसा कि अब ये हो जाता है हमारा connection. अब हम बात करते हैं कि एम्पलीफायर में जो हमारा बैक पैनल का सेटिंग होता है सेलेक्टर स्विच, जिसमें कि आप देखेंगे वहाँ पर ग्राउंड, मोड और यहाँ पर सेंसिटिविटी, फिल्टर, ये सारी चीज़ का ऑप्शन यहाँ पर दिया रहता है। तो उसको हम connection मतलब सेटिंग जो है वो हम कैसे करेंगे। तो जैसे कि ग्राउंड तो है वो आप ऑन या फिर ऑफ रख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं होता है, वो अर्थिंग के लिए होता है। तो ग्राउंड को आप ऑन रखिए और मोड जो है, मोड को आप पैरेलल में भी चला सकते हैं, स्टेरियो में भी चला सकते हैं। आपको ब्रिज मोड में यूज़ नहीं करना है, आपको पैरेलल या तो स्टेरियो में चला सकते हैं, जो कि पैरेलल और स्टेरियो connection आप जानते हैं कि सिंपल है। पैरेलल में अगर आप चलाते हैं तो आपको जो मिक्सर से आपका जो इनपुट आएगा उसको आपको एक चैनल में लगाना है, मतलब चैनल वन में लगाना है, सिर्फ वन चैनल में, और दोनों चैनल आपका काम करता है। और स्टेरियो स्टेरियो में अगर सेलेक्ट करेंगे मोड को तो आपका दोनों चैनल में आपको इनपुट करना पड़ेगा, तभी आपका दोनों चैनल में सिग्नल जाएगा। तो ये हो जाता है पैरेलल और स्टेरियो का। अब हम बात करेंगे तो लिमिटर, लिमिटर आपको ऑन रखना है जिससे कि आपका HF जले ना। और वही चीज़ अगर हम बात करेंगे सेंसिटिविटी, तो सेंसिटिविटी को हम यहाँ पर 0.775 वोल्ट में रखेंगे, जिससे कि हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा साउंड मिले। मतलब कि अगर आप सेंसिटिविटी को जितना कम रखते हैं उतना ज़्यादा एम्पलीफायर आउटपुट देगा, और अगर आप यहाँ पर वन वोल्ट में रखते हैं तो थोड़ा सा आउटपुट कम देगा, और 1.44 वोल्ट में रखते हैं तो एम्पलीफायर का जो आउटपुट है वो थोड़ा सा और कम हो जाता है, मतलब गेन आपको ज़्यादा खोलना पड़ेगा, सिंपल सी बात। तो आप 0.775 वोल्ट में इसको रखेंगे तो आप कम वॉल्यूम में ही एम्पलीफायर का जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा हमें सुनने को मिल जाएगा। और फ़िल्टर जो है, फ़िल्टर में आप देखेंगे तो हाई पास, बाईपास और लो पास दिया हुआ है। तो जैसा कि हम बात करेंगे, अगर आप क्रॉसओवर यूज़ करना चाहते हैं तो क्रॉसओवर यूज़ करेंगे तो आप एम्पलीफायर का फ़िल्टर बाईपास में रखेंगे और वहाँ से फ्रीक्वेंसी आप काफ़ी अच्छा खासा हाई फ्रीक्वेंसी दे सकते हैं क्रॉसओवर से। अगर आप विदाउट क्रॉसओवर यूज़ करना चाहते हैं तो एम्पलीफायर का जो फ़िल्टर है उसे हम हाई पास में रखेंगे, जिससे कि एम्पलीफायर ओनली हाई पास मतलब HF का जो फ्रीक्वेंसी होता है वो हमें एम्पलीफायर ज़्यादा निकाल के देगा, जिसमें बेस कट हो जाता है, ओनली आपको हल्का मिड और यहाँ पर हाई फ्रीक्वेंसी आपको सुनने को मिल जाता है एम्पलीफायर से। तो यहाँ पर आपको हाई पास में रखना है, जिससे कि आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर आउटपुट मिल सके HF में। तो आपका HF भी नहीं जलेगा और काफ़ी अच्छा हमें साउंड क्वालिटी भी मिल जाएगा। तो कुछ इस टाइप से एम्पलीफायर का बैक पैनल का सेटिंग हम रखेंगे, जिससे कि हमारा काफ़ी अच्छा यहाँ पर साउंड मिल सके। और अगर हम बात करेंगे, अगर आपका एम्पलीफायर ज़्यादा लिमिट में जा रहा है और आपको हल्का ही मतलब साउंड चाहिए तो आप सेंसिटिविटी को 1.44 वोल्ट में रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका सभी एम्पलीफायर में काफ़ी अच्छा खासा साउंड जाएगा और आपका ये HF वाला एम्पलीफायर में, जिसमें आप डीजे 801 में आप हम जो 8 HF लगा रहे हैं, इसमें काफ़ी अच्छा और मीडियम साउंड जाएगा, जिससे कि हमारा HF कटेगा नहीं और साथ ही साथ लिमिटर से ओवर साउंड नहीं देगा। तो हम मिक्सर के थ्रू जो है लाइट इंडिकेशन के हिसाब से हम काफ़ी अच्छे से ऑपरेट कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप से ये हमारा जो सेटिंग रहेगा और इसका connection रहेगा। तो आपको वीडियो कैसा लगा नीचे Comment बॉक्स में बताइएगा। एंड वीडियो को Like, Share और चैनल को कीजिएगा Subscribe. और आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।